कंडवाल में अनुसूचित जाती स्वाभीमान सम्मेलन में लोगों की हजारों की तादात में भीड उम्री कारेक्रम में रणबीर सिंग निका ने आये हुए लोगों का पुष्प वर्षा के साथ स्वागत किया इस दोरान रणवीर सिंग निका ने सभी का इस समेलन में आने पर आभार व्यक्त किया रणवीर सिंग निका ने इस विशाल समेलन में उपस्थित लोगों को सम्बोधित करते हुए कहा कि इस बार का चुनाव परिवर्तन का होगा और नूरपूर की जनता बदलाव लाएगी उन्होंने कहा कि नूरपूर के लोग परिवर्तन करने जा रहे हैं क्यूंकि यहां विकास नहीं हुआ उन्होंने सत्ता में रहे नेताओं से जानना चाहा कि उन्होंने लोगों के रोजगार के लिए क्या किया युवाओं के लिए और शिक्षा के खेत्र में क्या खास कदम उठाए नूरपूर के लोग यहां रोजगार, शिक्षा और विकास के लिए परिवर्तन करेंगे। उन्होंने कहा कि उन्हें जनता ने आशिरवाद दिया तो वे हर व्यक्ति के मान सम्मान का खयाल रखेंगे। लोगों के विकास और उत्थान के लिए हमेशा प्रियासरत आज जोती पहले सकंडवाल में अनुसूचित जाती स्वाविमान जो समेलन जहां पर अजोजित किया गया है इसमें पूरे नूरपूर के हमारे जो करे करता है यहां पर पहुंचे उसमें भाग लेने के लिए और पूरे अंसूचित जाती समाज ने प्रण किया है कि इस बार नूरपूर से रणवीर सिंग निक्का को जता कर विदान सभा भेज़ना है तो कौने-कौने से हमारी जो टीम हैं जिन्होंने कमेटियां गठत की जिनोंने पांच सलाकार नूरकूर के अंदर अंसुचित जाती समाज के बनाए पांच उपाध्यक्ष बनाए अंसुचित जाती के ताकि वो दस-दस पंचैतों में जाकर अपना कार्यक करें उन्होंने 501 जो है जो सदस्य बनाया है जो हर कमेटी पर जाकर टीम गठित करेगा तो आज पुरा समाज यहां पर भाग लेने के लिए पहुंचा, मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ अपनी और अपनी टीम की और से, जो कोने कोने से आये हुए हमारे माता, बज़ोर्ग, बेहने, प्यारे बच्चे जहां पर पहुंचे हैं, मैं उनका तैदिल से धन्यवाद क क्लिनिक, डेंटल क्लिनिक, इसके लावा यहां होती है सिर्फ गला और फेश्यल रिकंस्ट्रक्टिब सर्जरी, और सभी का अपचार मुनासिब दाम में किया जाता है, साती हिमकेर और आईशमान कार्ड भी माने हैं, ताकि आपको मिलें बेहतर इला, और आप जीएं बेहत हमारा पता है हिमाचल हैडनेक सेंटर एड डॉक्टर एस ठाकुर मेमोरियल मल्टी स्पैशलिटी हॉस्पिटल नियर नादाउन चौक हमीरपूर